Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, अगर आपको english बोलना है तो छोटे-छोटे sentences बोलने की practice कीजिए। तो आज की इस video में रोज़ाना बोले जाने वाले छोटे-छोटे sentences की मैं practice कराऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला sentence है, जैसे कि अगर आपको किसी से कहना हो, मैं आपसे परसों सुबह मिलूंगी, मैं आपसे परसों सुबह मिलूंगी, तो आप इसको english में बोलेंगे I will meet you day after tomorrow. I will meet you day after tomorrow. I will meet you day after tomorrow. Next sentence, sentence number two. जैसे कि अगर आपको किसी से कहना हो, क्या मुझे एक गिलास पानी मिल सकता है, क्या मुझे एक गिलास पानी मिल सकता है, तो आप इसको english में बोलेंगे can I get a glass of water, can I get a glass of water, can I get a glass of water. Next sentence, sentence number three. जैसे कि अगर आपको किसी से कहना हो, मुझे बहुत ज़ोर की भूख लगी है, मुझे बहुत ज़ोर की भूख लगी है, तो आप इसको english में बोलेंगे I am feeling very appetite, I am feeling very appetite. Next sentence, अपने आप पर भरोसा रखो, अपने आप पर भरोसा रखो, तो आप इसको english में बोलेंगे be confident, be confident. Move to the next one. उसे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। अगर आपको किसी से कहना हो उसे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है, तो आप इसको english में बोलेंगे he needs your help, he needs your help, he needs your help. Move to the next one. मैं उन्हें अच्छी तरह से जानता हूँ, मैं उन्हें अच्छी तरह से जानता हूँ, तो आप इसको english में बोलेंगे I know him very well, I know him very well, I know him very well. मैं उन्हें अच्छी तरह से जानता हूँ। चलिए नेक्स्ट sentence पे मूव करते हैं। जैसे कि अगर आपको किसी से कहना हो ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, तो आप इसको english में बोलेंगे पे अटेंशन, पे अटेंशन, ध्यान दीजिए। नेक्स्ट sentence, माफ़ करें आपको कष्ट हुआ, माफ़ करें आपको कष्ट हुआ, तो आप इसको english में बोलेंगे sorry to hurt you, sorry to hurt you, माफ़ करें आपको कष्ट हुआ। नेक्स्ट sentence, जैसी आपकी मर्जी। ये अक्सर sentence बोला करते हैं, जैसी आपकी मर्जी, तो आप इसको english में बोलेंगे as you wish, as you wish, as you wish, जैसी आपकी मर्जी। नेक्स्ट sentence, आराम से बैठिए। किसी को अगर आपको बोलना है आराम से बैठिए, तो आप इसको english में बोलेंगे feel at home, feel at home, feel at home, या फिर आप बोल सकते हैं Be comfortable. Be comfortable या फिर फील एट होम, आराम से बैठिए। Move to the next sentence. Next sentence है जैसे कि अगर आपको किसी से कहना हो उसने जानबूझकर तुम्हें दुख पहुंचाया, उसने जानबूझकर तुम्हें दुख पहुंचाया, तो आप इसको english में बोलेंगे he knowingly hurt you. He knowingly hurt you. उसने जानबूझकर तुम्हें दुख पहुंचाया। He knowingly hurt you. He knowingly hurt you. Next sentence, गलती अनजाने में हुई। गलती अनजाने में हुई तो आप इसको english में बोलेंगे इट हैपेंड अननोइंगली। गलती अनजाने में हुई, it happened unknowingly. It happened unknowingly. Move to the next one. मैं सड़क पार कर रहा था। मैं सड़क पार कर रहा था, तो आप इसको english में बोलेंगे I was crossing the road. I was crossing the road. I was crossing the road. मैं सड़क पार कर रहा था। Move to the next one. जैसे कि अगर आपको किसी से कहना हो तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तो आप इसको english में बोलेंगे you must be ashamed. You must be ashamed. You must be ashamed. तुम्हें शर्म आनी चाहिए। Move to the next one. अगर आपको किसी से कहना हो मेरी ओर से माफ़ी मांग लीजिए, मेरी ओर से माफ़ी मांग लीजिए, तो आप इसको english में बोलेंगे convey my apologies. Convey my apologies. Convey my apologies. मेरी ओर से माफ़ी मांग लीजिए। Move to the next one. मैं पूरी कोशिश करूँगी। मैं पूरी कोशिश करूँगी, तो आप इसको english में बोलेंगे I will try my level best. I will try my level best. मैं पूरी कोशिश करूँगी। I will try my level best. Move to the next one. अब मैं कुछ बोलूँ, अब मैं कुछ बोलूँ। जैसे कि अगर आपको किसी से कहना हो अब मैं कुछ बोलूँ, तो आप इसको english में कहेंगे may I say something now. May I say something now. अब मैं कुछ बोलूँ, may I say something now. May I say something now. Move to the next one. अगर आपको किसी से कहना हो उम्मीद है आप मज़े में हो, उम्मीद है आप मज़े में हो, तो आप इसको english में बोलेंगे hope you are enjoying yourself. Hope you are enjoying yourself. Hope you are enjoying yourself. Move to the next one. ये सुनकर तुम्हें बहुत दुख होगा। ये सुनकर तुम्हें बहुत दुख होगा।